नमस्कार दोस्तों मैं सुजीत कुमार Advanced Excel Training Center से आपका स्वागत करता हूँ हमारे इस वीडियो टिक्टोरियल में जहां आप सीखते हैं Advanced Excel, VVA Micro and बागी चीज़ों MS के लिए तो आज हम अपनी वीडियो में बताने वाले हैं बहुत अचीव formula, maxif और sumif के बारे में जैसे कि अगर पूजा का sum चाहिए आपको, तो generally हम लोग क्या करते हैं, equal to sumif और sumif में हम range को select करते हैं, पूजा को select करते हैं और हम select करते हैं sum range को, sum आ जाता है, ऐसे average, average if हम इस्तमाल कर लेते हैं, but maxif, क्योंकि maxif का कोई formula होता नहीं है और मुझे पता करना है कि पूजा का maximum offer या पूजा का minimum offer क्या था, तो उस case में हम क्या करेंगे, यहाँ पे array का इस्तमाल करेंगे, कैसे देखिए, कि max और यहाँ पे if, if के साथ हमने पूडा को select किया, equal to हमने दिया यहाँ पे पूजा, और फिर हमने अपना maximum value को select कर लिया, अब enter मानने से result 0 आया, तो मैंने हाँ पे क्या किया, मैंने हाँ पे किया, control, save, enter, result 88 आ गया, अब इसको हम sum product से भी कर सकते हैं, कि sum product, sum product में हमने लगाया if, और if में हमने logic दिया, कि that is equal to, पूजा तो a, बड़ सम प्रड़क्ट ने sum किया है, यहाँ पे हम मैक्स देते हैं, control, shift, enter, जरुवत नहीं है, इसको, control, shift, enter, इसको भी करना पड़ेगा, तो some product लगाने की जरुवत नहीं है, यहाँ पे हम मैक्स ही कर सकते हैं, but some product हम लगा के check कर लेते हैं, क्योंकि some product कभी-कभी हमें बहुत साब time में some product में control, shift, enter, करने की जरुवत नहीं होती है, यहां के cases भी नहीं यह आपका formula कैसे work कर रहा है इसको जानना जोड़ी है तो इसको जानने के लिए आप formula evaluate पे जाए और one by formula को evaluate करे देखे इस ने check किया कि कहां कहां पे पूजा है जहां जहां पे पूजा है वहां वहां पे देखे इसने read कर लिया और यहां पे आपका उसकी maximum value 88 आ गई उसी तरीके से आप यहां पे इसकी minimum value भी निकाल सकते हैं कि min और min में आप दीजिए कि if और sorry min और min में आप दीजिए if और if पे आप यहां select कर लें if that is equal to पूजा then हमने इसको select किया and control shift enter result आपके सामने आ गया इस तरह की videos और भी interesting और भी more knowledgeable and लंबी videos हमारे पास 5-5 घंटे की videos है उस videos के लिए आप मेरी website पे जाए या फीड इस पे YouTube पे IPT India को search करें IPT India search bar में search करेंगे तो मेरा channel आपके सामने आ जाएगा सुजीत कुमार advanced excel training और आप इस पे जैसे click करेंगे click करते में पूरा channel दिख जाएगा और चैनल में सबसे पर चैनल को subscribe करें और वीडियोज पे जाएगे तो 2000 से ऊपर वीडियोज आपको बिल जाएगा more than 2000 वीडियोज या फिर आपके पास कोई doubt है या question है तो मुझे आप call कर सकते हैं मेरा number है आपके screen के सामने या फिर मुझे whatsapp कर सकते हैं मैं online classes भी provide करता हूं ता आप